लिसाड़ी गेट क्षेत्र के फतेहुल्लापुर स्थित प्राचीन माता मंदिर पर प्रतिवर्ष की भांति मेले का आयोजन किया गया। हर वर्ष होली के बाद मंदिर पर आयोजित मेले में प्रसाद चढ़ाया जाता है। माता मंदिर पर मेले में दूर दराज से हलवा पराठा, झूले व खिलौनों की दुकानें लगाई जाती है। मंदिर पर श्रद्धालु प्रसाद चढ़ाकर बीमारियों से बचाव की मन्नत मांगते हैं। सच्चे दिल से मंदिर में जो मांगते हैं वह कामना पूरी हो जाती है। पुजारी शानू ने बताया कि मेले में नगर ही नहीं बल्कि दूर दराज से भी श्रद्धालु प्रसाद चढ़ाकर बीमारियों से बचाव की मन्नत मांगते हैं। प्राचीन माता मंदिर पर चेचक व खसरा जैसी बीमारियों के बचाव के लिए प्रसाद और सीधा चढ़ाया जाता है। मंदिर में सुबह सवेरे से ही प्रसाद चढ़ाने वाले भक्तों की भारी भीड़ देखने को मिलती है। मंदिर में श्रद्धालु घर से लाया हुआ भोजन लाते हैं और प्रसाद चढ़ाने के बाद परिवार सहित मंदिर प्रांगण में ही बैठकर भोजन का सेवन करते हैं। श्रद्धालु सुनीता, रेखा, सुमन बाला का कहना है कि माता मंदिर में प्रसाद चढ़ाने से चेचक, खसरा जैसी बीमारियों से बचाव होता है। सोमवार को मंदिर में श्रद्धालुओं की भारी भीड़ रही। मेला लगाया गया। मेले में लगी दुकानों पर बच्चों ने खेल खिलौने की खरीदारी की। मेले की कमेटी में पंडित शानू, अमर लोधी, उमेश शर्मा, प्रमोद सूरजपाल, यादराम, वेद प्रकाश लोधी की ओर से मेला लगाया जाता है। सच्चे मन से मांगने वाली की हर मुराद पूरी हो जाती है। करीब साठ साल से मेला लगाया जाता है। दूर दराज से दुकान आती है, जैसे कि हलवा पराठा, पकौड़ी, खिलौने, झूले लगाए जाते हैं। इस मेले में हिंदू मुस्लिम भाईचारे की मिसाल कायम है।